यहाँ पे मेरे पास तीन चार्जर्स है। एक है फाइव वॉट का चार्जर जो एक ज़माने में हमको आईफोन के साथ फ्री में मिला करता था। दूसरा है ट्वेल्व वॉट का चार्जर जो आईपैड के साथ फ्री में मिला करता था। एंड आज ज़माना चेंज हो चुका है, that is twenty watt का चार्जर हमको फ्री में नहीं मिलता है, हमको अलग से परचेज करना पड़ता है। तो आइए इस वीडियो में इन तीन चार्जर्स को कंपेयर करते हैं, that is five watt का चार्जर, ट्वेल्व वॉट का चार्जर एंड ट्वेंटी वॉट का फास्ट चार्जर। तो इन तीनों चार्जर्स की डिटेल टेस्ट करेंगे एंड देखेंगे क्या डिफरेंसेस है इन तीनों चार्जर्स के बीच में। एंड वीडियो के एंड में आपको ये भी बताऊंगा कि आपके आईफोन के लिए कौन सा चार्जर आपको परचेज करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन अगर कुछ नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो तीनों को मैं एक स्टार्ट स्टार्ट कर रहा हूँ एंड देखते हैं कौन से वाले आईफोन पे एप्पल लोगो सबसे पहले आता है। तो ऑब्वियसली ट्वेंटी वॉट पे सबसे पहले आ चुका है, लेकिन ट्वेल्व वॉट भी इतना पीछे नहीं रहा है। ऑफकोर्स फाइव वॉट पे एप्पल लोगो सबसे एंड में आया है, लेकिन अब देखते हैं तीनों आईफोन में स्टार्ट कौन सा सबसे पहले होता है। क्या बात है, ट्वेल्व वॉट पे जो आईफोन चार्ज हो रहा था उसकी स्क्रीन सबसे पहले चालू हो चुकी है। अब जब तक ये चार्जर्स अपना काम करें मैं आपको कुछ डिस्क्लेमर्स दे दूं। सबसे पहली चीज, तीनों ही चार्जर्स पे मैंने सेम आईफोन यूज किया है। मैं अलग अलग आईफोन भी यूज कर सकता था, इनफैक्ट उससे वीडियो एडिटिंग करते वक्त मेरे को काफी आसानी हो जाती, लेकिन वो एक सही रिप्रेजेंटेशन नहीं होता। अगर मैं सेम आईफोन यूज करता हूँ तो मैं फेयर होऊंगा हर सिंगल चार्जर के साथ। तो बेसिकली यहाँ पे मैं सेम आईफोन यूज कर रहा हूँ जिसकी सेम बैटरी हेल्थ है, सेम नंबर ऑफ एप्स है एंड सेटिंग भी सारी सेम है तीनों ही आईफोन्स में। अब ऊपर मैंने बैटरी परसेंटेज का विजेट ऐड करके रखा है सो that आप इसको ट्रैक कर सको। एंड ऑटो लॉक तीनों ही ऑप्शन में ऑफ है। अगर आपके केस में ऑन होगा तो आपका जो स्पीड है वो काफी फास्ट हो जाएगा। As well as wifi off है, ब्लूटूथ ऑफ है एंड मोबाइल डेटा भी ऑफ है। एंड ऑफकोर्स एयरप्लेन मोड को मैंने ऑन रखा हुआ है। एंड लास्टली एप्पल के ओरिजिनल चार्जर्स में यूज कर रहा हूँ five watt charger, twelve watt charger and twenty watt charger. And जो केबल है वो भी ओरिजिनल एप्पल की है। तो तीनों केसेस में बैटरी डेड हो चुकी थी, लेकिन जब स्टार्ट हुआ तो थ्री परसेंट रिजर्व के साथ स्टार्ट हुआ वो। अब थोड़ा सा इसको फास्ट फॉरवर्ड कर लेते हैं एंड चलते हैं टेन मिनट्स में कितनी चार्ज होती है सारी बैटरीज। तो यहाँ पे बहुत ही ऑब्वियस है, ट्वेंटी वॉट चार्जर ने इसको ट्वेंटी वन परसेंट पे चार्ज कर लिया है एंड फाइव वॉट का चार्जर है वो अभी भी सेवन परसेंट पे है। लेकिन ट्वेल्व वॉट की अगर बात करें तो फाइव वॉट से थोड़ा फास्टर जरूर है, लेकिन ट्वेंटी वॉट के कंपेरिजन में काफी स्लो लग रहा है। लेकिन आगे जाके रिजल्ट कंप्लीटली चेंज होने वाली है, इसलिए वीडियो एंड तक देखना, आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि ट्वेल्व what, twenty watt and five watt में क्या डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। अब अगेन इसको फास्ट फॉरवर्ड करते हैं फिफ्टीन मिनट्स पे। तो फिफ्टीन मिनट्स में ट्वेंटी वॉट वाला जो चार्जर है वो ट्वेंटी नाइन परसेंट तक पहुंच चुका है, जबकि फाइव वॉट का जो चार्जर है अभी भी नाइन परसेंट पे, that is ten percent भी इसने क्रॉस नहीं किया है। लेकिन ट्वेल्व वॉट अगेन इन दोनों के बीच में that is nineteen percent पे खड़ा है अभी। तो ऐसा लग रहा है फिफ्टीन मिनट्स तरफ बढ़ते हुए ट्वेल्व वॉट का जो चार्जर है उसने एक पेस पकड़ ली है, दैट इज काफी डिफरेंस आ चुका है। पहले वो 5 वॉट की तरफ था, लेकिन अब एग्जैक्टली सेंटर में। अभी भी मैं आपको वापस क्लैरिफाई करूंगा, ये 12 वॉट का जो चार्जर है काफी स्पीड पकड़ेगा जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा इस चार्जिंग में। लेकिन अब अगेन इसको फॉरवर्ड करते हैं 20 मिनट्स पे। तो 20 मिनट्स पे हम जैसे ही पहुंचते हैं, 20 वॉट का जो चार्जर है वो 35% पहुंच चुका है, 5 वॉट का चार्जर अभी भी 11% पे है एंड 12 वॉट का जो चार्जर है वो 24% तक पहुंच चुका है। तो जैसे जैसे टाइम गुजरता जा रहा है ये लग रहा है कि 12 वॉट का चार्जर अपनी स्पीड बढ़ा रहा है। एंड हीटिंग की भी बात करें तो ऑफकोर्स 20 वॉट का जो चार्जर है वो हीट सबसे ज्यादा करेगा आपके आईफोन को। 5 वॉट का जो चार्जर है बिल्कुल हीट नहीं करेगा एंड 12 वॉट के चार्जर में वो कोई भी हीट महसूस नहीं हुई है। लेकिन इस टॉपिक पे डिटेल में हम कंक्लूजन में बात करेंगे। फिलहाल इसको अगेन फास्ट फॉरवर्ड करते हैं 30 मिनट्स पे। तो 30 मिनट्स में 20 वॉट के चार्जर ने ऑलमोस्ट 48% तक चार्ज कर दिया हमारे आईफोन को, लेकिन 12 वॉट का जो चार्जर वो भी इतना पीछे नहीं रहा है, अभी भी वो 34% पे, जबकि 12 वॉट का जो चार्जर है वो फास्ट चार्जर नहीं है, लेकिन 20 वॉट का जो चार्जर है वो फास्ट चार्जर जरूर है। एंड 5 वॉट का चार्जर बेचारा अभी भी 16% पे लटक रहा है। तो चलिए अब देखते हैं 45 मिनट्स में क्या बाजी पलटती है कि नहीं। तो 45 मिनट्स में 20 वॉट चार्जर ने 61% तक चार्ज कर दिया है, 12 वॉट अभी भी इतना पीछे नहीं है, दैट इज 48% तक चार्ज कर दिया आईफोन को, लेकिन 5 वॉट का चार्जर बेचारा अभी भी 23% पे है। तो ऐसा लग रहा है कि 12 वॉट का चार्जर अभी भी आउट ऑफ गेम नहीं है, लेकिन 5 वॉट तक काफी पीछे रह गया है। लेकिन अगेन हम देखते हैं एक घंटे के बाद क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे एक घंटे के बाद 20 वॉट वाला जो चार्जर है उसने 77% तक उसको चार्ज कर दिया है, लेकिन अगेन 12 वॉट का जो चार्जर वो भी 62% पे, जो काफी डिसेंट है। एंड 5 वॉट का चार्जर तो दूर दूर तक दिख नहीं रहा है, दैट इज 29% तक पहुंचा एक घंटे के बाद भी। लेकिन आइए अब डेढ़ घंटे के बाद क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं वो देखते हैं। दैट इज 90 मिनट्स के बाद 20 वॉट चार्जर ने उसको 90% तक लेके गया है। 12 वॉट का चार्जर भी 82% पे है, तो काफी स्पीड पकड़ ली 12 वॉट के चार्जर ने जैसे जैसे हम 90 मिनट्स की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन 5 वॉट का चार्जर तो 50% भी क्रॉस नहीं कर पाया है, दैट इज 43% पे उसकी बैटरी परसेंटेज है। अब ये बेसिकली दिखाने का मेरा पर्पस एक ही था कि अगर आपको कहीं बाहर जाना है, आपके पास सिर्फ एक घंटा हो या फिर 15 मिनट्स हो या फिर 30 मिनट्स हो, तो आपको पता होना चाहिए कौन सा चार्जर उस पर्टिकुलर इंटरवल में कितना चार्ज करता है आपके आईफोन को। लेकिन पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, देखते हैं 100% तक चार्ज कौन सा चार्जर सबसे पहले करता है। सो ऑफकोर्स जैसे कि हमने एक्सपेक्ट किया था 20 वॉट का जो चार्जर है वो 2 आवर्स एंड 21 मिनट्स में इसको फुल्ली चार्ज कर लेता है। 12 वॉट का जो चार्जर वो 2 आवर्स एंड 55 मिनट्स में चार्ज करता है एंड 5 वॉट का जो चार्जर है उसने बहुत लंबा टाइम लिया है, that is 4 hours and almost 35 minutes में उसको चार्ज किया 100% पे। तो कहने का मतलब ऑफकोर्स 20 वॉट का जो चार्जर सबसे फास्ट है, लेकिन एट द सेम टाइम 12 वॉट का चार्जर इतना बुरा भी नहीं है। दैट इज यहाँ पे आप देख सकते हो सिर्फ 35 मिनट्स ज्यादा लिए 12 वॉट के चार्जर ने उसको 100% में लेके आने के लिए, तो 35 मिनट्स इतना मायने नहीं रखता है। लेकिन येस, अगर हम 5 वॉट के चार्जर की बात करें तो, तो मेजर डिफरेंस है।
साढ़े चार घंटे लगे उस पर्टिकुलर आईफोन को चार्ज करने में। ऑफकोर्स ये जो आईफोन है प्रो मैक्स है, इसलिए इसमें बैटरी भी आपको बड़ी मिलेगी। तो अगर आपके आईफोन की बैटरी छोटी होगी तो काफी कम टाइम में उसको चार्ज कर लेगा। तो तीनों ही चार्जर्स के रिजल्ट्स तो आपने देख ली, लेकिन अब बात कर लेते हैं आपके आईफोन के लिए कौन सा चार्जर सही रहेगा। लेकिन उसके पहले इन चार्जर्स को अगर आपको परचेज करना है तो Best Buying Links आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस फाइव वॉट के चार्जर के बारे में, जो है विद यूएसबी ए। तो सबसे स्लो में स्लो ये चार्जर आपके आईफोन को चार्ज करेगा, लेकिन एट द सेम टाइम ये चार्जर आपके आईफोन को हीट नहीं करेगा। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा आईफोन है जिसकी बैटरी काफी बड़ी है, जैसे कि प्रो मैक्स, तो इन that case ये चार्जर तो और भी ज्यादा स्लो चार्ज करेगा उसको। लेकिन ओवरनाइट चार्जिंग करना चाहते हो या फिर अगर आपके पास ऑलरेडी एक फाइव what का चार्जर है तो फिर आप ये वाला चार्जर यूज कर सकते हो। लेकिन मैं आपको ये भी कहूंगा, जैसे जैसे आईफोन के जनरेशन चेंज होते जा रहे हैं वैसे वैसे ये चार्जर उन आईफोन्स को और भी ज्यादा स्लो चार्ज करेगा। अब बात कर लेते हैं ट्वेल्व वॉट के चार्जर के बारे में, जो है अगेन विद यूएसबी ए। तो इस चार्जर ने भी मेरे आईफोन को हीट नहीं किया and at the same time five watt के चार्जर के कंपेरिजन में काफी फास्ट था and most importantly twenty watt charger से भी काफी दूर नहीं था। तो जैसे कि आपने चार्जिंग टेस्ट में देखा, ये चार्जर इनिशियली काफी स्लो चल रहा था, लेकिन जैसे टाइम निकलता गया वैसे वैसे ट्वेंटी what के काफी नजदीक आ रहा था। तो कहने का मतलब ये जो चार्जर है वो एक लंबी रेस का घोड़ा है। And of course since twenty watt का जो चार्जर है वो एक फास्ट चार्जर है, इसलिए आपको इनिशियल बूस्ट मिलेगा जो आपको 12 वॉट में नहीं मिलेगा। अब बात कर लेते हैं 20 वॉट के फास्ट चार्जर के बारे में, जो है टाइप सी। तो सबसे फास्ट में फास्ट आपके आईफोन को यही चार्जर चार्ज करेगा, लेकिन एट द सेम टाइम आपके आईफोन को हीट भी करेगा ये वाला चार्जर। तो बेसिकली ये सारे चार्जर्स एक ट्रेड ऑफ है between heating and fast charging as well as between convenience and battery. तो मैंने इस वीडियो में दूध का दूध एंड पानी का पानी कर दिया है, तो आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप अपना चार्जर चूज कर सकते हो। लेकिन उसके पहले ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए, चैनल पे पहली बार आप सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ology tech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।